नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, वेकोली यानी कि western coal field limited nagpur क्षेत्र का सबसे अहम और सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ी माइंस है, वो है गोंडेगांव माइंस। ये गोंडेगांव माइंस माइंस नहीं, इसे गोंडेगांव प्रोजेक्ट कहा जाता है। यानी कि यहाँ आने वाले समस्त अधिकारी और ख़ास करके सब एरिया जो खदान के एक मेन होते हैं, मुखिया होते हैं, वो एक जिम्मेदार व्यक्तित्व वाले ऐसे व्यक्तित्व को ही यहाँ पे भेजा जाता है। और फिलहाल यहाँ के सब एरिया हैं राजेंद्र ठाकरे। राजेंद्र ठाकरे जी यहाँ के सब एरिया है और अवैध गतिविधियों में गोंडेगांव खदान किस तरीके से nagpur क्षेत्र में अव्वल नंबर वन है डब्ल्यूसीएल में, ये आप पिछले कई एपिसोड में देख रहे हैं, सुन चुके हैं। अब इस मामले की एक सबसे अहम जानकारी आप तक लेकर आया हूं। अवैध काम यहाँ धड़ल्ले से चल रही है, ये जानकारी तब खुलकर सामने आती है जब 1 नवंबर 2022 को एक ट्रिप टेलर गोंडेगांव माइंस के अंदर में पलट जाती है। ये पलटती है 4 नंबर स्टॉक के पास में। इस पे काफ़ी दिनों के बाद, यानी कि 8-9 दिनों के बाद जब बीसीएन ग्रुप ने इस पे सवाल उठाए तो वहाँ के सबरिया राजेंद्र ठाकरे यहाँ के इस ट्रिप टेलर को जो पलटी हुई थी उसको ब्लैकलिस्ट करते हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि ब्लैकलिस्ट जिस तरीके से वो कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं यह साबित करता है कि ये ट्रांसपोर्टर को बचा रहे हैं, यानी कि ये ट्रक जिसके अंदर में चल रहा है, जिसका है, उसको ये बचा रहे हैं। वो कैसे बचा रहे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इन्होंने, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो, अ, ब्लैकलिस्ट का जो पत्र जो निकाला है ठाकरे जी ने, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले इन्होंने लिखा है कि ये गाड़ी मोबाइल क्रशर के पास पलटी। ये गलत है क्योंकि ये कहीं से भी साबित नहीं होता है कि ये मोबाइल क्रशर के पास है, क्योंकि उस दिन जो हमारे पास अन्य फुटेज है जिसको हमने अभी रखा हुआ है अपने पास में, जो हम वक्त आने पे दिखाएंगे, उसमें कहीं से भी यह साबित नहीं होता है कि ये मोबाइल क्रशर के पास है। यानी कि इन्होंने यहाँ पे गलत लिखा शायद, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर वो सच लिखेंगे कि स्टॉक क्रमांक 4 से गाड़ी पलट, पलट गई, ट्रिप टेलर करवट हो गई, तो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट यानी कि सब एरिया डब्ल्यूसीएल यहाँ पे फंस जाते हैं, उनकी नौकरी दांव पे लग जाएगी। इसीलिए उन्होंने ये गलत इन्फॉर्मेशन इसीलिए शायद उन्होंने छापा। दूसरी बात कि उन्होंने इसमें ड्राइवर की गलती बताई। सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, डोजर ऑफिसर कौन था, उस दिन नोडल ऑफिसर कौन था, उस दिन ड्यूटी पे कौन से लोग तैनात थे, इंचार्ज कौन था। कई सवाल उठते हैं। ड्राइवर की क्या गलती होगी, ड्राइवर की क्या मजाल जो अधिकारियों के सामने उनके विरुद्ध जा करके किसी भी क्षेत्र में चले जाए। क्या एक ड्राइवर ऐसी गलती कर सकता है? कतई नहीं कर सकता है। लेकिन इन्होंने यहाँ पे एक गरीब को यहाँ पे सस्पेंड ब्लैकलिस्ट कर दिया।
दोस्तों, बीसीएन इस चीज़ की, गरीब को उन्होंने जो ब्लैकलिस्ट किया है एक ड्राइवर को, उस चीज़ की खंडन करता है, क्योंकि एक बड़े अधिकारी अपने अधिकारियों को, मैनेजमेंट को बचाने के लिए क्या एक देश के गरीब व्यक्ति जो जो ड्राइवरी करके अपना जीवन यापन करता है, क्या उसे बलि का बकरा बना देना कहीं से भी उचित है? सवेरिया राजेंद्र ठाकरे जी ने आखिर जब इस पर साइन किया, इस पत्र पे जब साइन किया ब्लैकलिस्ट करने के लिए, जब ड्राइवर को भी ब्लैकलिस्ट बताया गया, तो क्या उनके मन में कभी एक सवाल नहीं आया कि क्या इस तरीके से ड्राइवर को गलत तरीके से ड्राइवर का नाम फंसा करके अपने मैनेजमेंट को बचा लेना क्या सही था? क्या उनके कलम चलने से पहले, वो साइन होने से पहले क्या उन्हें इस चीज़ का एहसास नहीं हुआ कि वो किसी गरीब के पेट पे, उनके परिवार पे वो जो काम कर रहे हैं उससे कितना बड़ा नुकसान होगा? अरे आपको मैंने अगर वो करना ही है, अगर आपको कार्रवाई करनी है तो आप कीजिए, आप अपने मैनेजमेंट पे कीजिए, आप अपने नोडल अधिकारी पे कीजिए, जो अधिकारी वहाँ मौजूद था उस पर कीजिए। लेकिन ये क्या, आप एक गरीब को, इस देश के गरीब को हमेशा देखा जाता है कि बड़े वर्ग द्वारा या फिर बड़े अधिकारियों द्वारा उसे दबाया जाता है। और जिसका जीता जागता उदाहरण मैं आप तक लेकर आया हूं, बीसीएन आप तक लेकर आया है। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से राजेंद्र ठाकरे सवेरिया गोंडेगांव यहाँ पे ट्रांसपोर्टर को बचा रहे हैं। ये ट्रक अवनीश लॉजिस्टिक्स के नाम से है, जिसके मालिक है सपरा ब्रदर्स, यानी कि बोल सकते हैं अनिल सपरा। यानी कि ये मामला कहीं ना कहीं से घूम फिर के ये बताता है कि सवेरिया ठाकरे यहाँ पे सपरा ट्रांसपोर्ट को बचा रहे हैं और एक गरीब को बलि का बकरा बना रहे हैं। इस पे अहम सवाल और कई जानकारी मैं लेकर जरूर जल्द आऊंगा, आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। सच दिखाए बिना छुपाए, सिर्फ INBCN news पे।